हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AARTI stitching में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम वर्क वाले ब्लाउज़ की कटिंग एंड stitching करेंगे। तो यह हमारा ब्लाउज़ है, इसमें हमारे ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग ही वर्क बना हुआ है। तो इसकी हम इसी के अकॉर्डिंग कटिंग करेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, आप इसे बैक में भी रख सकते हैं, मैं इसे फ्रंट में रखूँगी। तो सबसे पहले हम ब्लाउज़ की लेंथ लेंगे, जो भी हमारी लेंथ है। तो ये हम छत्तीस साइज़ का ब्लाउज़ बना रहे हैं। लेंथ ली है हमने साढ़े चौदह इंच। अब हम शोल्डर लेंगे, शोल्डर लेंगे सात इंच। ये हम बोट नेक बनाएंगे। तो इस तरीके से हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। अब आर्मोल भी लेंगे सात इंच। अब हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे नौ इंच, दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। मार्जिन आप डेढ़ इंच भी रख सकते हैं। डेढ़ इंच की एक इंच के आर्मोल में गोलाई देंगे। इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। अब नीचे से हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए लेंगे हम सात इंच, दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। तो इस तरीके से हम लाइनों को मिला देंगे। तो हमारे निशान हमने लगा लिए हैं। अब इसके बाद हम तो हम इसको प्रिंसेस कट बनाएंगे। तो नीचे से हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे कमर की तरफ से और एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे आर्मोल की तरफ से। तो इस तरीके से हम बढ़ाते हुए इसमें निशान लगा लेंगे। तो निशान लगाने के बाद इसकी हम पहले कटिंग करेंगे, उसके बाद हम प्रिंसेस कट के लिए निशान लगाएंगे। तो हमने यहाँ ब्लाउज़ की कटिंग इस तरीके से कर ली है। कटिंग करने के बाद अब हम इसके लिए प्रिंसेस कट के लिए निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से हम चौड़ाई में पहले लेंगे साढ़े तीन इंच, ऊपर से टक्स पॉइंट लेंगे दस इंच। अब हम लाइन को सीधा करेंगे। तो इस तरीके से हम सीधी लाइन खींचेंगे। अब इस लाइन को हम आर्मोल की तरफ इस तरीके से गोलाई देते हुए मिला देंगे। अब हमने जो सीधी लाइन खींची है उसके पास से हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है और ऊपर की तरफ भी हम डेढ़ इंच लेंगे और इस तरीके से लाइन बना लेंगे। तो इस तरीके से हमें प्रिंसेस कट के लिए निशान लगा लेना है। अब हम आधा इंच ऊपर की तरफ डाउन करेंगे ताकि हमारे कोने बाहर ना निकले। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे।
तो हमने दोनों पार्ट की कटिंग अच्छे से कर ली है। कटिंग करने के बाद अब हम गले के लिए निशान लगाएँगे। तो इसको हम एक साइड करेंगे। अब इसमें हम गले के लिए निशान लगाएँगे। तो गले की चौड़ाई लेना है हमें चार इंच। जो भी हमारी डिज़ाइन बनी हुई है उसके अकॉर्डिंग भी हम इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। तो हमारी साढ़े तीन इंच चौड़ाई आई है तो मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और लंबाई में लिया है चार इंच। तो इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। इसकी हम कटिंग नहीं करेंगे। अब इसके बाद हम इसी को रखकर अस्तर की कटिंग कर लेंगे। तो हमने यहाँ इन्हीं पार्ट को रखकर अस्तर की कटिंग भी कर ली है। अब अस्तर के ऊपर हम मेन फैब्रिक इस तरीके से रखेंगे और पिंस लगाकर इसकी हम stitching करेंगे। तो अस्तर के ऊपर मेन फैब्रिक हमने उल्टा करके रखा है। अब हम इस पर गले पर सिलाई लगाएँगे पहले। तो जो भी हमने निशान लगाए थे उसी डिज़ाइन के अनुसार ही हमें इस पर सिलाई लगा लेना है। तो सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम कटिंग कर देंगे और पूरे में छोटे छोटे कट्स लगा के इसको पलट कर हम सीधा करेंगे। तो इस तरीके से हमारे गले की फिनिशिंग अच्छे से हो गई है। अब हम इसमें फिर से पिंस लगा के चारों तरफ़ से सिलाई लगा के अस्तर और मेन फैब्रिक को अच्छे से कवर करेंगे। तो इसी तरीके से हमें इसके साइड के पार्टों को भी दोनों तरफ़ से सिलाई लगा के अच्छे से उनकी फिनिशिंग कर लेना है। तो कमर की तरफ़ हम अस्तर को अंदर की तरफ़ फोल्ड करते हुए इस तरीके से इस पर ऊपर से सिलाई लगा देंगे ताकि हमें कमर पट्टी अलग से ना लगानी पड़े, क्योंकि इसमें हमारी पहले से डिज़ाइन बनी हुई है कमर पर। तो इस तरीके से कमर की फिनिशिंग भी हमने कर ली है। और इसके बाद हम इसके साइड के पार्टों को भी दोनों को अस्तर के साथ अच्छे से कवर करेंगे।
तो हम दोनों पार्ट को इस तरीके से जॉइंट करेंगे। तो हमें नीचे से सिलाई लगाना शुरू करना है, क्योंकि जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो हमारा आर्महोल की गोलाई की देते हुए वक्त निकल जाएगा। तो इस तरीके से हम नीचे से सिलाई लगाते हुए ऊपर की तरफ इस तरीके से जाएंगे। तो नीचे वाले पार्ट को हमें थोड़ा खींचते हुए लगाना है। तो इस तरीके से हमने दोनों साइड दोनों पार्टों को लगा के कंप्लीट कर लिया है और हमारा ये फ्रंट पार्ट बनके कंप्लीट हो गया है। नीचे से हमें कमर पट्टी अलग से लगाना नहीं पड़ी, क्योंकि इसी में हमने अस्तर को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा के इसको कंप्लीट किया है। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा और पसंद भी ज़रूर आया होगा। तो कैसा लगा इसका वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इन चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।